Hello friends and welcome to Inspiration Arts मैं नहीं सारव सहा और आज की ये वीडियो है Continuation of my series of how to draw Tiger Shaw's face और आज की ये वीडियो मैं मैं आपको बताऊंगा मेरी detailed steps to draw his facial hairs So let's begin तो दोस्तो पिछले वीडियो मैं मैंने आपको detailed steps बताया थे कैसे हम Tiger Shaw's face के जो base layers को setup करे और अच्छे से उसके face के planes और curves को बनाएं तो हमारे पास पूरा base ready है इसके उबर हमें बस उसके facial hairs को put on करना है और अच्छे से उन्हें draw करना है तो सबसे पहले हम अपके नहीं reference को देखकर पस हलके से HB pencil से उसके मुझ के markings को बना लेंगे उसके बाद जो darkest pencil है हमारे पास उसको use करके हम start कर देंगे हमारे मुझ को बनाना तो सबसे पहले जो darkest areas अपने मुझ में हैं उसको हम darkest pencil से बस lines बना लेते हैं in the direction of the moustache और आपको जैसे दिख रही होगी reference image में कि वो पूरी तरह से clear नहीं है कि वो up to down है तो हम उसे थोड़ी बहुत break करेंगे जब हम up to down lines बनाएंगे तो थोड़ी बहुत break करेंगे ताकि वो एक पूरा straight line ना लगे और वो पूरी घनी मुच ना लगे तो उसी तरह से हम जो darkest areas है उसको dark pencil से बना रहे हैं और जो lightest areas है उसको हम HB pencil से बना रहे हैं दोनों के combination को use करके हम interchange कर रहे हैं बार बार और reference image को अच्छे से देखकर जो areas dark है उन्हें dark बना रहे है और जो areas light है उन्हें light बना रहे है और आप देख सकते हैं दोस्तों कि मैं साथ ही साथ अपने lips पे भी थोड़ा बहुत काम कर रहा हूँ थोड़े hatching के बाद आप उसमें थोड़ा सा cotton wick कर लेके आप उसको थोड़ा सा smudge भी करें क्योंकि पूरी तरह से rough heavy नहीं reference image में हमें जैसी दिख रही है तो इसी तरह से हम अपने सारे dark areas और light areas को अपने मुच में दे चुके हैं और वो पूरी तरह से ready है इसके बाद हमारा काम है next जो की है उसके beard को बनाना तो सबसे पहले हम जो jaw line पे उसकी hulky beard को देख रहे हैं उसके बस markings को हमें बनाने हैं जैसे कि हमें reference में दिख रहे हैं कि वो ज्यादा नहीं है तो आपको थोड़े सा delicate रहना पड़ेगा अपने हाथ के साथ और hb pencil और dark pencil दोनों का use करके जो left side की है उसको hb pencil और right side की है dark areas उसको dark pencil का use करके आप बस mark कर लीजे उसके बाद आपको जो main beard है उसको बनानी है लेकिन आप देख सकते है जो normal beard straight hair की जैसी होती है उस तरह की यह beard नहीं है यह काफी छोटी beard है और काफी dotted दिख रही है तो हमें भी अपने जो darkest pencil है उसका use करके हमें भी वो beard dotted बनानी है इसका मदब यह नहीं कि आप एक एक बाल बनाने जाए बलकि अपने pencil को बस हलके से scribble करते है रही है beard के ओपर आपको पूरी तरह से light रखनी है अपनी hand के जो pressure ह है उसको और आपको एक dark pencil यूज़ करने है इसी लिए हम recommend करते हैं कि एक dark pencil का use करें क्योंकि अपने hand की जो pressure है उसको आप अच्छे से control करके अच्छे lines बना सकते है तो आप dark pencil का use कीजिए dark areas पे और जो upper side है क्योंकि यह पूरा beard उतना ज्यादा dark नहीं है और उतना ज्यादा spreaded नहीं है तो आप जो dark areas नीचे के area से उसको dark बनाए है dark pencils है और उसके बाद HB pencil का use करके जो उपर के light area से उसको अच्छे से detail ली आप जितना हो सके बनाते रहे है इसी तरह से जो minute details है उसको आप देते रहे है और finally हमारा जो beard है वो ready हो जाएगा अपने face पे तो दोस्त हमने beard के complete होने के बाद हमारा face काफे ready दिख रहा है और इसके बाद हम ready है अपने next step पे जाने के लिए जो की है hair तो next video में मैं आपको यही बताऊँगा कि कैसे आप draw कर सकते है tiger shop के hair को so stay tuned and subscribe to inspiration arts